Hello guys, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जब हम कभी भी Windows इंस्टोल करते हैं, तो हमको एक bootable pen drive की जरूरत होती है, ताकि हम pen drive से boot करके Windows को इंस्टोल कर सकें, तो guys हम लोग जानते हैं कि हमें कई बार काफी जादा problem आती है bootable pen drive बनाने में, तो guys आज इस वीडियो में सारा cover करने व सबसे पहले मैं आप लोग के सामने Windows 10 डाउनलोड करूँगा, और Windows 10 डाउनलोड करने के बाद उसकी ISO फाइल सेव कर लूँगा कहीं पर, और उस ISO फाइल को यूज करके मैं आपको एक bootable pen drive बना कर दिखाऊँगा, तो चलिए guys शुरू करते हैं, चलिए guys सबसे पहले Windows 10 डाउनलोड करने के लिए आपको जाना होगा आपके ब्राउजर पर, और ब्राउजर पर जाने के बाद आपको Windows 10 ISO डाउनलोड करनी है, तो Windows 10 डाउनलोड लिखेंगे, Windows 10 ISO सर्च करते हैं, और guys यहाँ पर Microsoft वाली वेबसाइट को उपन करते हैं, और guys यहाँ पर डाउनलोड टूल नाव को क्लिक कर देते हैं, तो guys जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर टूल डाउनलोड हो गया है, अब मैं इसको उपन करता हूँ, यहाँ से ब्राउजर क्लोज कर देते हैं, यहाँ पर परमिशन्स देते हैं, तो guys यहाँ पर टूल उपन हो गया है, तो guys यहाँ से हम टर्मेंट कंडिशन्स से को माल लेते हैं, तो guys अब मैं यहाँ पर create installation media USB flash drive यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, इसको next करता हूँ और next करने के बाद इसमें लिखा है use the recommended options for this PC, तो guys आपको यह देखना है डाउनलूड करने से पहले, कि आपका जो system है वो 32 bit है या 64 bit, तो guys वो चेक करने के लिए आप यहाँ पर इस PC पर जाकर प्रोपरटाइज में जाकर चेक कर सकते हैं, तो guys जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मेरा system 32 bit operating system है, तो guys मुझे यहाँ पर 32 bit windows डाउनलोड करनी है, तो guys अगर आपके laptop में लिखा हुआ है कि 64 bit है तो आपको 64 bit डाउनलोड करना है, आप यहाँ से इसको अंचेक करके वर्जन को चेंज कर सकते हैं, और यहाँ से windows 10 का addition select कर सकते हैं, और यहाँ से अपनी language को choose कर सकते हैं, तो guys चलिए मैं इसको यहाँ से next कर देता हूँ, तो guys मुझे ISO बनाना है तो मैं पहले ISO बनाऊंगा, इसको बनाने के बार direct मैं इसको कहीं पर save कर लूँगा, जैसे कि मैं आप लोग के सामने backstop पर save कर लेता हूँ, तो guys यहाँ पर downloading start हो गई है, मैं इसको थोड़ा fast forward कर देता हूँ, तो guys ISO बनाने का main purpose यह है, कि आप उस ISO को कभी भी windows install करने के लिए use कर सकते हैं, तो guys आप लोग अब यहाँ पर देख सकते हैं कि windows 10 डाउनलोड हो गई है मेरे desktop पर, तो guys इसकी ISO डाउनलोड हो गई है, अब मैं यहाँ पर finish कर दूँगा, तो guys finish करने के बाद मैं एक pen drive को use करने वाला हूँ, तो guys आप 8GB या 8GB से ज़्यादा कि कोभी pen drive यूज़ कर सकते हैं इस process के लिए, तो guys अभी जो मैं आपर pen drive यूज़ करने वाला हूँ यह 32GB की pen drive है, तो चलिए guys शुरू करते हैं इसको मैं insert करता हूँ अपने laptop में, तो guys pen drive इंसर्ट करने के बाद हमको एक software और डाउनलोड करना पड़ेगा, जो की 2-3MB का है सिर्फ, तो guys हम अपना browser open करेंगे, open करने के बाद यहां पर रूफस टाइप करेंगे, इसको open करेंगे, तो guys इसको download करने का link मैं आपको description में भी दे दूंगा, तो guys यहां पर click करते हैं, click करने के बाद इसको नीचे download से download कर लेते हैं, तो guys जैसे कि आप लोग देख सकते हैं download हो गया है, अब मैं इसको open करूंगा, यहां पर इसको permissions दे देते हैं, तो guys यहां पर yes कर देंगे, तो guys यहां पर यह इस तरीके का interface आपके सामने open हो जाएगा, तो guys सबसे पहले आपको यहां से अपनी pen drive को choose करना है, जैसे कि यहां पर new volume 32GB मेरी pen drive शो हो रही है, उसके बाद यहां पर disk और ISO image select करनी है, तो select करने के लिए आप यहां पर select पर जाएंगे, और guys जैसे कि मैंने अपनी ISO फाइल डाउनलोड की थी वह desktop पर थी, तो मैं desktop पर जाके इसको select कर लूँगा, और guys ISO select करने के बाद मुझे यहां पर नीचे जाना है, तो guys यहां पर हमको दो options मिलते हैं, MBR और GPT, तो guys जो पराने systems होते थे, वहां पर हम MBR यूज़ करते थे, लेकिन अभी जो latest laptops आ रहे हैं, उसमें GPT यूज़ होता है, तो मैं अभी यहां पर GPT यूज़ कर लूँगा, और guys यहां पर UEFI, non CSM system जो latest होते हैं, उनमें यह वाली profile आती हैं, यहां पर simple सिर्फ एक option है, तो हम इसको select कर लूँगा, और guys select करने के बाद, यहां पर मुझे कुछ चेक नहीं करना है, और वो direct start क्लिक कर देना है, तो guys यही कह रहा है, कि आपकी pen drive format हो जाएगी, तो हम इसको okay कर देंगे, तो guys okay करने के बाद आप देख सकते हैं, कि windows अभी आपकी pen drive में load हो रही है, तो guys मैं इसको थोड़ा fast forward कर देता हूं, तक यह video थोड़ी छोटी बने, तो guys जैसा कि आप लोग अब देख सकते हैं, यह मेरी bootable pen drive ready हो गई है, जैसे यहाँ पर ready लिखाएगा, मैं इसको यहाँ से close कर दूँगा, और guys अब मेरी bootable pen drive ready हो गई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह मेरी bootable pen drive ready हो चुकी है, तो guys अब मैं इस bootable pen drive को चेक करूँगा, कि actually जो ही मेरी bootable pen drive बनी है, कि actually windows को boot कर सकती है क्या, जब मैं laptop को start करूँगा, तो चलिए guys देखते हैं, मैं इसको insert करता हूँ, और insert करने के बाद, यहाँ पर windows को shutdown कर दूँगा, तो guys यह मैंने windows shutdown की, तो guys चलिए, सबसे पहले मैं power button दबाता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर escape प्रेस करता हूँ, ताकि मेरा boot options open हो जाए, और यहाँ से मैं अपनी pen drive को choose कर लूँगा, तो guys आप लोग देख सकते हैं, कि जो हमने bootable pen drive बनाई है, वो easily boot हो रही है, तो guys यह video आपको यही बताने के लिए मैंने बनाई है, कि आप कैसे bootable pen drive बना सकते हैं, वो भी easy तरीके से, तो guys आप लोग देख सकते हैं, विंडोस इंस्टोलेशन स्टार्ट हो गया है, हमारे laptop पर, तो guys जल्द ही में एक next video बनाने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा, कि आप अपने laptop में Windows 10, कैसे इंस्टोल कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल easy तरीके से दे, तो guys यह वीडियो आपको कैसे लगी, कमेंट करना ना भूले, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें